हेलो दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगी बिलाउज में बैक नेक पे डिजाइन इसलिए मेरी वीडियो को लाश्ट तक जुरूर देखिए यह देखिए मेरे पास से बिलाउज का बैक पार्ट कट किया हुआ ठीक है मैं यह इसका गला कट करूंगी यह देखिए और मैं इसको वी सेप दूंगी इस परकार से करते हुए मैं कट कर दूंगी ठीक है यह देखिए मैंने गला कट कर दिया अब मैं डिजान लगाने के लिए यह रैड कलर वाला कपडा लूंगी और इसमें करीब करीब में डेड डेड इंच की पटियां ठीक है ये देखिए मैंने पटिया कट कर ली अब इनको मैं जोड लेती हूं देखिए एक एक पटि उठाऊंगी और इनको इस परकार से रखते हुए जोइंट लगा लूँगी ठीक है सिलाई लगा दूँगी और ये कुछ पटियां पाइपिन के लिए निकाल ली ये पटि ठीक है ये निगले पे पाइपिन निकाल ली ये एक निसान गले के बिचो बीच सिद्धा लगांगी इस परकार से ठीक है और एक निशान यहां से डेड़ इंच रखते हुए और एक यहां से ये बीच वाले से डेड इंच रखते हुए दोनों साइड डेड डेड इंचे दूरी पर एक-एक निसान मैं सिधा लगा दूंगी ये देखिए इस परकार से ठीक है अब मैं ये जो पट्टी कट की थी ये देखिए डिजान लगाने के लिए इसको मैं डबल फोल्ड करूंगी इस तरीके से और किनारी पेसी लाई लगा दूंगी ठीक है देखिए मैंने पट्टी पेसी लाई लगा ली अब मैं इसको सिधा करूंगी ठीक है कि ये देखिए मैंने पट्टी को सिधा कर लिया अब मैं गले पे इस परकार से पाई पीन से थोड़ा सा दूरी पर रखते हुए ये देखिए इस परकार से रखते हुए थोड़ी थोड़ी दूरी पे रखते हुए शिलाई लगा दूँगी ठीक है ये देखिए ये पट्टी मैंने सेट कर दी अब मैं यह इस परकार से थीन चोटी चोटी पट्टी यहां कट करूंगी यह देखिए एक यहां पे सेट करूंगी एक यहां पे और एक निचे वाली साइड थीक है इस परकार से इन पे भी मैं सिलाई लगा दूँगी ठीक है देखिए मैंने पटियों पे लाए लगा दी अम माण यहाँ से आरमोल की साइड साड़े तीन इंच पे एक निसाल लगाऊंगी यह देखिए और इसी परकार से दूसरे आरह मोल पे निसाल लगाऊंगी यहां से साड़े तीन इंच यह देखिए ठीक है अब मैं यहां से यह पट्टी यह देखिए इस परकार से मोडते हुए और इनके उपर से लगाते हुए और इस परकार से यह साड़े तीन इंच वाले निसाल तक लगा दूँगी ठीक है इसी परकार मैं दूसरी साइड लगाऊंगी ठीक है देखिए मैंने दोनु साइड पट्टी लगा दी अब मैं यह मोती लूँगी और एक एक करके यहाँ पर रख दूँगी ठीक है यह देखिए मोती मैंने चिपका दिये कितने सुन्दर लग रहे हैं डिजान बन के तयार हो चुका है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है अगर आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए अगर कुछ पूछना हो तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके पूछ सकते हैं